वर्तमान में क्लास ट्वेल्व के विद्यार्थियों का जो आपका September वाला मासिक परीक्षा चल रहा है, तो उसमें home science का यहाँ पे जो गृह विज्ञान सब्जेक्ट होता है, तो home science का question paper यहाँ पे आपके सामने है। पूरे प्रश्न पत्र का सॉल्यूशन हम लोग करेंगे कि इस रूप में ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव प्रश्न पूछा गया है, उसका सही उत्तर क्या होगा। ओरिजिनल question paper है, मैं पूरा ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव का उत्तर बताऊंगा। देखिए ये सभी प्रश्न, चाहे आपका एग्जाम बीत गया है या आपका एग्जाम होने वाला है अभी home science का, आपको इन सभी प्रश्न को याद जरूर कर लेना इसका सही उत्तर, क्योंकि ये Bihar बोर्ड के द्वारा तैयार किए करके भेजा गया प्रश्न पत्र है और यहां से आपके इंटर बोर्ड एग्जाम 2024 में भी कुछ प्रश्न टकराएंगे। तो आइए समझते हैं ध्यान से। तो ये आपके September वाला मासिक परीक्षा का ओरिजिनल question paper है और उसके साथ साथ इंटर बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए भी महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे देखिए कौन से पेपर की हम लोग चर्चा करेंगे, तो क्लास 12 का जो monthly exam चल रहा है September वाला, तो उसमें home science गृह विज्ञान का हम लोग, जिनका विषय कोड 319 है आर्ट्स स्ट्रीम का, उसकी चर्चा करने जा रहे हैं। आइए देखते हैं 1 से 30 तक पच्चीस, मतलब कि ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न है, 25 का जवाब देना है। यहाँ पे ओरिजिनल question paper है, हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में। अब यहाँ पे देखिए जो भी प्रश्न पे टिक वगैरह किया गया है, इसको आपको सही नहीं मानना है, क्योंकि मे भी सही हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, क्योंकि जिस छात्र छात्रा का है उसके द्वारा टिक किया गया है। चलिए देखते हैं पहला नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन है। तो सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि जो हम लोग को गला वगैरह में पाया जाता है, थायराइड ग्रंथि, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। मानव शरीर में कितने प्रकार की ग्रंथियां होती है? How many types of glands are there in human. तो मानव शरीर में अगर आपको भी उत्तर मालूम है तो अभी आप उत्तर एक एक प्रश्न का देते चलिएगा। दूसरे नंबर प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा? दो, दो प्रकार की ग्रंथियां पाई जाती है, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। बुक के अकॉर्डिंग ऐसे साइंस में जाएंगे तो तीन प्रकार की ग्रंथियां पाई जाती है। ऐसे तो ग्रंथियों की संख्या बहुत है, बट प्रकार पूछा जा रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न करें निम्न में से कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है। इसमें से कौन जो है अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है, तो ये पसीना ग्रंथि नहीं है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। कह रहा है सबसे आम अंतःस्रावी विकार इस समय क्या हो गया है, तो मधुमेह डायबिटीज जो है, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा आपके चार नंबर प्रश्न का। ध्यान से देखते चलेंगे। निम्न में से कौन सा हार्मोन का कार्य है, तो हार्मोन आप जानते हैं हमारे वृद्धि के लिए उत्तरदायी है, उसके साथ साथ मरम्मत के लिए उत्तरदायी है और प्रजनन रिप्रोडक्शन के लिए भी हार्मोन उत्तरदायी है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी। ठीक है, तो पांच का सही उत्तर है ऑप्शन डी। चलिए आगे बढ़ते हैं, ध्यान से समझते चलिएगा, पूरा प्रश्न पत्र ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव का मैं सॉल्यूशन करा दे रहा हूं। यहाँ पे छह नंबर प्रश्न है, छठा, यहाँ पे पांच नंबर प्रश्न की हम लोग चर्चा किए थे, ऑप्शन डी था सही उत्तर। कह निम्न में से कौन सा हार्मोन नहीं है, इसमें से कौन जो है एक हार्मोन नहीं है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो देखिए एस्ट्रोजन भी हार्मोन है, इंसुलिन भी हार्मोन है, इसी की कमी से तो ऊपर पूछा था कि मधुमेह रोग होता है। फिर टेस्टोस्टेरोन भी महत्व माने एस्ट्रोजन आप जानते हैं कि प्रमुख हार्मोन है जो स्त्रियों में पाया जाता है, स्त्री गुण के लिए उत्तरदायी है। पुरुषों में टेस्टोस्टेरोन पाया जाता है, टेस्टोस्टेरोन माने पुरुषत्व गुण का उत्तरदायी है। और उसके साथ साथ इंसुलिन, तो इसी कमी से मधुमेह वगैरह रोग होता है। तो इसमें से पूछा था कि कौन हार्मोन नहीं है, तो चूंकि सभी हार्मोन है इसलिए ऑप्शन डी के साथ जाएंगे कि इनमें से कोई नहीं। कह रहा है कि कौन सा हार्मोन पुरुष और महिला दोनों में एक समान होता है। सात नंबर प्रश्न है कि कौन सा हार्मोन पुरुष और महिला में एक समान होता है। देखिए टेस्टोस्टेरोन सिर्फ मतलब कि पुरुष में पाया जाता है, प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन ये दोनों हार्मोन महिला में पाया जाता है, तो इसलिए इसमें भी क्या कर देंगे ऑप्शन डी। क्योंकि पूछा कि कौन दोनों में पाया जाता है, ये प्रश्न पूछा था। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिलहाल अगला प्रश्न देखेंगे ध्यान से। कह रहा है निम्न में से कौन सा पर्यावरण प्रदूषक मानव निर्मित कारण है। इसमें से कौन जो है हम लोगों के वजह से इसमें से पर्यावरण का प्रदूषण कर रहा है, तो परिवहन। परिवहन हम लोग मतलब कि ट्रांसपोर्टेशन का जो आविष्कार किए उससे जो धुआं वगैरह निकल रहा है, ध्वनि प्रदूषण, वायु प्रदूषण सभी हो रहा है। और धूल भरी आंधी हम लोग के द्वारा नहीं है, जंगल की आग भी नहीं है, ज्वालामुखी गतिविधियां भी नहीं है, तो इसलिए ऑप्शन बी। कह रहा है किस प्रकार के प्रदूषण पर्यावरण को सबसे अधिक प्रभावित करता है। ऐसे मतलब प्रश्न क्या कहना चाहता है कि सभी प्रकार के प्रदूषण पर्यावरण को प्रभावित करते हैं, लेकिन सबसे अधिक तो एयर पॉल्यूशन जो है अर्थात कि वायु प्रदूषण, तो ऑप्शन ए। दस नंबर प्रश्न है, वायु प्रदूषण में कौन सी बीमारी नहीं होती है। यहां पे ध्यान से देखेंगे कि कौन सी बीमारी वायु प्रदूषण से नहीं होती है, तो यहां पे गठिया, ठीक है, ऑप्शन बी दस नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। बाकी ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, एलर्जी ये सभी श्वसन से रोग, मतलब श्वसन से संबंधित रोग है, तो श्वसन प्रदूषण से होगा। कौन नहीं होता है तो गठिया, ठीक है, नहीं पूछा है। ग्यारह नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन भारत में जल प्रदूषण का प्रमुख कारक है। तो जल प्रदूषण का देखिए शहरीकरण भी है, यहाँ पे वनों की कटाई भी है, औद्योगिक अपशिष्ट भी है, तो इसलिए ऑप्शन डी ग्यारह नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न बारह नंबर कह रहा है आपसे कि निम्न में से कौन जल जनित रोग नहीं है। तो कौन जल जनित रोग नहीं है, तो ध्यान से देखेंगे तो ये लिखा है तपेदिक, तो यहां पे देखिएगा ट्यूबरकुलोसिस अर्थात कि टीबी जो बीमारी होता है ये जल जनित नहीं है, तो हवा से होता है, सांस से होता है, तो ऑप्शन सी। बाकी हैजा, टाइफाइड, पेचिस ये सभी क्या है, जल जनित रोग है। अगला प्रश्न है कि सतही जल प्रदूषण होता है, तो सतही जल प्रदूषण महासागर, नदी, झील सब में होता है, तो ऑप्शन डी मतलब जल का सतह पे प्रदूषण, तो तेरह का हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न कह रहा है चौदह नंबर कि निम्न में से कौन पानी के उबालने से मर जाते हैं। तो काफी हद तक पानी में छुपे हुए विषाणु, बैक्टीरिया, परजीवी सभी मर जाते हैं, तो ऑप्शन डी के साथ जाएंगे। तो चौदह का भी हो गया ऑप्शन डी। ध्यान से देखते चलिएगा, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, प्रदूषित जल से निम्न में से किसे आसानी से हटाया जा सकता है। प्रदूषित जल से मतलब कि कौन सा इसमें से जो भी छात्र छात्राएं home science लेंगे उनको मालूम है कि जल कैसे दूषित होता है, उसको कैसे हटाया जाएगा, मतलब किस टाइप का, मतलब कि जल में अशुद्धियां घुला रहेगा तो उसको कैसे हटाया जाएगा? तो सबसे आसानी से किसे हटाया जा सकता है? तो जो भी मतलब कि ठोस होता है उसको आसानी से हटा सकते हैं। जो ठोस जो भी घुला है, जैसे मान लीजिए जल में मतलब कंकड़ बालू घुला है तो उसको आसानी से हम लोग निकाल सकते हैं। तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा पंद्रह नंबर प्रश्न का। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, सोलह नंबर प्रश्न की चर्चा करते हैं। कह रहा है सोलह नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा जल प्रदूषण का कारण नहीं है? यहाँ पे गौर करेंगे, नहीं है तो पौधा जल प्रदूषण का कारण नहीं है, बाकी जानवर, बाढ़, मानव गतिविधियां सभी है। तो ऑप्शन ए सोलह नंबर प्रश्न का सही उत्तर आपको कर देना है। सत्रह नंबर प्रश्न देखिएगा, कह रहा है वायु प्रदूषण को कम करने के लिए अच्छा तरीका कौन सा है? प्रदूषण को कम करने के लिए अच्छा तरीका कौन सा है? तो कह रहा है कि पेड़ लगाए और उनकी देखभाल करें, बिल्कुल सही। कचरा न जलाएं, सार्वजनिक परिवहन का उपयोग करें, तो इसलिए क्या हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक, ऑप्शन डी सही उत्तर है। निम्न में से कौन पर्यावरण प्रदूषण का कारण नहीं है? तो वृक्षारोपण कारण नहीं है। पूछा है, देखिए ध्यान से यहां पे देखिएगा, कौन नहीं है तो वृक्षारोपण नहीं है। वृक्ष रोपेंगे तो प्रदूषण को दूर करेगा तो कारण नहीं होगा। चलिए उन्नीस नंबर प्रश्न, यहाँ पे क्या था ऑप्शन सी। कह रहा है घरेलू कचरा किस प्रकार का प्रदूषण फैलाता है? तो घरेलू कचरा अगर मान लीजिए जल वगैरह में आप डाल देंगे तो जल प्रदूषण फैलाएगा। भूमि पे कहीं पे उसमें दफनाएंगे प्लास्टिक वगैरह है तो भूमि का भी मतलब उर्वरा शक्ति खत्म करेगा। वो अगर खुला में छोड़ेंगे सड़ेगा, उससे बदबू आएगा तो वायु प्रदूषण भी होगा। तो इसीलिए ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न बीस नंबर, यहां पे ध्यान से देखेंगे। कह रहा है आपसे कि जल शोधन की सबसे प्रभावी घरेलू विधि कौन है? तो सबसे अच्छा घरेलू विधि है, अभी ऊपर पढ़े थे जल को उबालेंगे तो उसमें से विषाणु प्रोटोजोआ काफी हद तक मर जाते हैं, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा कि उबालना, बॉइलिंग या हीटिंग करना, ठीक है। तो बीस का सही उत्तर है ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि प्रदूषण के कारण किस संसाधन की गुणवत्ता खराब नहीं होता? का गुणवत्ता खराब नहीं होता है सूर्य का, बाकी सभी का गुणवत्ता खराब हो रहा है। अब देखिए बाईस नंबर, देखिए सूर्य का गुणवत्ता नहीं खराब होता क्यों? क्योंकि अब आपको नहीं समझ रहे कि आपके दिमाग में नहीं आना चाहिए कि नहीं सूर्य से तो पराबैंगनी किरण आ रहा है, तो देखिए वो हमेशा आ रहा है, उन्हें कि प्रदूषण नहीं था तभी भी आ रहा था और प्रदूषण है तभी भी आएगा। बट क्या खराब हो रहा है? ओजोन परत खराब हो रहा है। पहले भी था वो, लेकिन ओजोन परत उसको क्षय मतलब उसको रोक ले रहा था, इसलिए वो नहीं आता था धरती पे। तो हम लोग प्रदूषण फैला रहे तो ओजोन परत खराब हो रहा है, जिसकी वजह से ओजोन परत में छिद्र हो रहा है और इससे पराबैंगनी किरण सीधे आ रहा है। तो कौन नहीं खराब होगा? तो सूर्य, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, वायु प्रदूषण के कारण होता है, वायु प्रदूषण के कारण श्वसन संबंधी समस्याएं उत्पन्न होती है, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। वायु मतलब प्रदूषित आप वायु सांस लेंगे तो श्वसन संबंधी बीमारी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तेईस नंबर प्रश्न पे हम लोग पहुंच चुके हैं। आगे मैं सब्जेक्टिव का भी उत्तर कराऊंगा। कह रहे तेज शोर के संपर्क में आने से परिणाम हो सकता है, तो हाई बीपी, तनाव, नींद में परेशानी, बिल्कुल सही, तो ऑप्शन डी सही उत्तर है।
अपशिष्ट निपटाने का सबसे महंगा रूप कौन है? मतलब कचरा को अगर निपटाना होगा तो सबसे महंगा रूप क्या होगा? पुनर्चक्रण, रिसाइकिल करना, मतलब उसको पुनः उपयोग में लाना, ये सबसे महंगा हो जाएगा। निम्न में से कौन प्रदूषित वायु को शुद्धिकरण करने का प्राकृतिक तरीका है? तो प्राकृतिक तरीका क्या है? पेड़ पौधा लगाइए। तो ऑप्शन सी 25 नंबर प्रश्न का सही उत्तर है। फिर आगे की तरफ बढ़ते हैं, 30 तक ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, ऐसा आपको 25 ही बनाना है, लेकिन मैं पूरा उत्तर बता दे रहा हूं। कह रहा है घर के अंदर वायु प्रदूषण का मुख्य कारण कौन सा है? मतलब ये कह रहा है कि घर के अंदर वायु प्रदूषण के सभी कारण है, लेकिन मुख्य कारण कौन है? तो लकड़ी या ईंधन का जलाना, ठीक है, तो ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, निम्न में से शुद्ध जल की प्राकृतिक स्रोत कौन सा है? तो सबसे, देखिए फिर वही प्रश्न आपसे बार बार पूछ रहा है कि सभी ये जल का स्रोत है, लेकिन सबसे शुद्ध जल कौन है? तो कुआं, कुआं वगैरह से पहले लोग पानी भी पीते थे, तो 27 का ऑप्शन सी। आगे बढ़ेंगे, दो तीन प्रश्न और है, देखकर फिर सब्जेक्टिव प्रश्न की हम लोग चर्चा करते हैं। 28 नंबर प्रश्न कह रहा है वाहनों के लिए सबसे कम प्रदूषण फैलाने वाला ईंधन, तो आजकल सीएनजी की बात हो रहा है, कंप्रेस्ड नेचुरल ईंधन, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। ग्लोबल वार्मिंग के लिए मुख्य रूप से कौन सी गैस जिम्मेदार है? कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन बी सही उत्तर याद रखेंगे। देखते चलिएगा ध्यान से। तीस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण को बचाने के लिए तीन आर जो दिया जाता है, पर्यावरण को बचाने के लिए थ्री आर की संकल्पना किया गया कि थ्री आर का अगर आप उपयोग करेंगे तो पर्यावरण प्रदूषित नहीं होगा, तो उसमें से कौन एक आर का अर्थ नहीं है? तो एक आर से होता है रिड्यूस, तो ए है, तो ये भी नहीं होगा। दूसरा होता है रिसाइकिल, ये भी मिल गया, रीयूज ये भी मिल गया, तो कौन नहीं है? तो ऑप्शन बी रिकवर नहीं है, ठीक है, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा तीस नंबर प्रश्न का। तो पूरा मैंने ऑब्जेक्टिव तीस में तीस बताया, कोई भी पच्चीस आपको बना लेना है, ऐसे तीस प्रश्न पूरा याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे सब्जेक्टिव टाइप प्रश्न है, देखिए सब्जेक्टिव टाइप प्रश्न क्या करे कि पांच पे टिप्पणी लिखे, home science में ऐसे ही प्रश्न आता है, दो दो अंक का प्रश्न है। दस दिया गया है, प्रदूषण, स्वच्छता, हार्मोन प्रदूषक, वनों की कटाई, अपशिष्ट निपटाना, इसमें से कोई भी पांच पे आपको लिख देना है। मैं अभी आपका उत्तर भी दिखाऊंगा यहाँ पे, अंतःस्रावी ग्रंथि, सतही जल, कोई भी पांच पे लिख दीजिएगा, मैं पूरा प्रश्न आपको दिखा दे रहा हूं, आप अपने इच्छा पे डिपेंड करता है। यहाँ पे ग्यारह से पंद्रह तक दीर्घोत्तरीय प्रश्न है, यहाँ पे देख लीजिए, और इसमें से किसी भी तीन का आपको उत्तर लिखना है। अब चलिए कैसे उत्तर लिखेंगे, आइए वो भी हम लोग सीख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए सब्जेक्टिव का उत्तर मैं आपके लिए इस रूप में तैयार किया हूं कि पूछा था कि लिखे यहाँ पे प्रदूषण पे, तो प्रदूषण के बारे में है। हार्मोन पे टिप्पणी कीजिए तो हार्मोन के बारे में हो गया दो आपका कंप्लीट। यहाँ पे करा मृदा प्रदूषण तीन हो गया, स्वच्छता तो चार हो गया, चार पे आपका उत्तर मैंने कंप्लीट हुआ है। एक पूछा था अंतःस्रावी ग्रंथि, तो यहाँ पे हो गया अंतःस्रावी ग्रंथि, तो पांच पे हमने टिप्पणी लिख दिया। आगे कहा था कि तीन दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का जवाब दीजिए, तो पहले था अंतःस्रावी ग्रंथि के नाम, तो यहाँ पे अंतःस्रावी ग्रंथि के नाम।
हार्मोन के क्या कार्य है, तो मैंने यहाँ पे कार्य बता दिया। फिर यहाँ पे कह रहा है कि ग्रामीण स्वच्छता में सुधार के लिए आप क्या उपाय करेंगे, तो यहाँ पे पूरा दीर्घ उत्तर है, थोड़ा सा बड़ा होगा। इस तरह तीन का उत्तर कंप्लीट हो गया। तो इस तरह हमने ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव का उत्तर बताया। चलिए मैं अभी भी सिखा दे रहा हूं कि कैसे पीडीएफ वगैरह आप डाउनलोड करेंगे। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए, इसके लिए आपको अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन करना है और गूगल सर्च बॉक्स में आइए और इस चैनल का नाम इस तरह देख लीजिए, A r carrier point. Spelling बिल्कुल सही सही टाइप करके सर्च कीजिएगा तो आपके सामने सर्च रिजल्ट आएगा, A R carrier point dot com website. इस चैनल का स्पेलिंग जो है, नाम जो है लिखकर सर्च कीजिएगा, यहाँ पे A R carrier point dot com website आप में सबसे ऊपर शो होगा। सिंपल सा आपको इस वेबसाइट पे क्लिक करना है और नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है और कहां पहुंचना है तो क्लास ट्वेल्व वाले कैटेगरी में, ठीक है, क्लास ट्वेल्व। और यहाँ पे देखिए क्लास ट्वेल्व में ऐसे खोज लीजिएगा कि ट्वेल्व आर्ट्स, या यहाँ पे देखिए हिस्ट्री इस तरह मिल जाएगा, home science वगैरह, तो इसमें भी खोज सकते हैं। या पूरा सब्जेक्ट का एक जगह पे चाहिए तो यहाँ पे आर्ट्स जहां पे लिखा होगा monthly exam question paper, यहाँ पे पहले नंबर पे मिल गया, तो यहाँ पे सिंपल सा आपको इस पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करके नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, यहाँ पे पूरा आर्ट्स के सभी विषय का जानकारी है। नीचे की तरफ बढ़िएगा तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि सभी सब्जेक्ट का प्रश्न का यहाँ पे उत्तर है, तो आपको जिस सब्जेक्ट का प्रश्न उत्तर देखना है उसके सामने बने हुए क्लिक here पे क्लिक कीजिएगा, जिस सब्जेक्ट का चाहिए। जैसे हम लोग home science की चर्चा कर रहे हैं तो यहाँ पे देखिए मिल जाएगा home science और यहाँ पे क्लिक here बना है। सिंपल सा आपने को इस क्लिक here पे क्लिक करना है, जैसे मैंने आपके सामने एक काम करके दिखा रहा हूं। मैं देखिए क्लिक here पे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करके आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। गृह विज्ञान के बारे में एक एक जानकारी यहाँ पे ओपन हो जाएगा कि कब इसका एग्जाम है, किस शिफ्ट में है, समय क्या है। तीस में तीस का यहाँ पे सही उत्तर है, कोई भी आपको पच्चीस बना देना है इसमें से देखकर। और यहाँ पे सब्जेक्टिव का पीडीएफ अगर आपको डाउनलोड करना है, क्योंकि मैं बोला कि ये आगे आने वाले एग्जाम के लिए भी महत्वपूर्ण है, तो जरूर डाउनलोड करके कॉपी वगैरह में लिख लीजिएगा। तो सब्जेक्टिव question आंसर पीडीएफ यहाँ पे डाउनलोड बटन बना है, इस पे क्लिक करके आपको डाउनलोड कर लेना है। या मान लीजिए आपको डाउनलोड करने में आप डाउनलोड नहीं करना चाहते हैं यहाँ से, तो सीधे यहाँ से देख देख कर भी लिख सकते हैं। पूरा यहाँ पे प्रश्न उत्तर अपडेट कर दिया गया है। तो क्लास ट्वेल्व के जिन भी विद्यार्थियों का home science अर्थात गृह विज्ञान की परीक्षा शेष है, तो उनके लिए मैंने पूरा प्रश्न पत्र ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव का सॉल्यूशन करा दिया। पीडीएफ डाउनलोड करना है A r carrier point dot com website के क्लास ट्वेल्व वाले आर्ट्स वाले पोस्ट पे क्लिक करके फिर जिस विषय का चाहिए उसके सामने बने हुए क्लिक here पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहां से आकर डाउनलोड कर लीजिए। के लिए पढ़ाई करते रहिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।